साइकिल चलाकर कोरोना से सुरक्षित रहना व अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को कैसे अच्छा किया जा सकता है, घर में रहकर योग से और सफर के समय साइकिल से ये संदेश देकर सबको जागरूक कर रहे हैं योगी रणजीत सिंह। हिमाचल प्रदेश राज्य विद्युत परिषद के कर्मचारी होने के नाते अपने बिजली विभाग की सेवा के लिए वे प्रतिदिन 60 से पैंसठ किलोमीटर का सफर वे हर दिन करेंगे। कोरोना योद्धा यात्रा त्रिगर्त दिव्य योग आश्रम पुराना कांगड़ा से गज पावर हाउस घरोह धर्मशाला के लिए वे यात्रा कर रहे हैं। योगी रणजीत का कहना है कि साइकिल चलाकर अपने शरीर को स्वस्थ रखने के साथ पर्यावरण को भी स्वच्छ रखा जा सकता है। इसलिए सभी कर्मचारियों, अधिकारियों, दुकानदारों, ग्राहकों, बच्चों, विशेष रूप से युवाओं से वे निवेदन करते हैं कि अपने 2 से 5 किलोमीटर की दूरी साइकिल पर ही तय करें ताकि सेहत भी फिट रहे, प्रदूषण कम हो और रोग प्रतिरोधक क्षमता सही रहे।
जो हमारा अभियान चला है साइकिल पर यात्रा, लगभग हर दिन की 50 से 60 किलोमीटर की। और अब हमारा मकसद यही है कि हम असेंशियल ड्यूटी के दौरान जब जा रहे हैं, हमारा मकसद है घर पे रहें, सुरक्षित रहें, अपने आप को बचाएँ, घर में रह करके योग करें और अपनी इम्यूनिटी क्षमता को, इम्यूनिटी पावर को बढ़ाएँ, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएँ। लेकिन साथ साथ में ये भी मैं सबसे कहना चाहता हूँ कि लॉकडाउन का जो नियम है सरकार का, उनका पालन करते हुए आप अपने आ, घर में रहिए। और जो हम साइकिल चला रहे हैं, यात्रा है, सबसे निवेदन है आप ऐसा ना करें, क्योंकि हम एसेंशियल ड्यूटी पे जा रहे हैं। पहले हम स्कूटी पे जाया करते थे, हमने संकल्प लिया है कि कोरोना जैसी महामारी में पोल्यूशन से बचा, जैसे पोल्यूशन से तो हम बच गए हैं, आगे भी फ्यूचर में आप सब साइकिल का प्रयोग करना पोल्यूशन से बचाने के लिए और अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए। और अभी आप लॉकडाउन के नियमों का पालन करना और उसके अनुसार ही चलना। और जो साइकिल चलाने की बात है, उसका यही संदेश है कि जागरूक करना लोगों को, घर में रहना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना और कोरोना जैसी महामारी से अपने आप को बचाना, समाज को बचाना, राष्ट्र को बचाना। धन्यवाद। हरिओम जी।
आपको बता दें कि योगी रणजीत सिंह योग के क्षेत्र में स्वयं तीन विश्व कीर्तिमान बनाकर व अपने योग साधकों द्वारा 42 विश्व कीर्तिमान बनाकर हिमाचल का नाम विश्व स्तर पर स्वर्णिम अक्षरों में अंकित करवा चुके हैं। इसके साथ 2016 में हिमाचल व अन्य राज्यों में एक लाख पचास हजार से ज्यादा लोगों को योग भी सिखा चुके हैं तथा राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित हो चुके हैं। योगी रणजीत सिंह इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करने के बाद 2011 से 2019 तक रामपुर के गनवी जल विद्युत परियोजना बिजली बोर्ड में विद्युतकार के पद पर अपनी सेवाएँ भी दे चुके हैं और वहीं से योग की यात्रा भी उनकी शुरू हुई थी। वर्तमान में रणजीत सिंह कांगड़ा में गज विद्युत परियोजना गृहों में अपनी सेवाएँ दे रहे हैं। साथ ही त्रिगर्त दिव्य योग आश्रम पुराना कांगड़ा के माध्यम से योग सिखाकर लोगों को स्वस्थ बने रहने पर भी जागरूक कर रहे हैं और युवाओं को नशा मुक्ति के प्रति भी प्रेरित कर रहे हैं।